Hello friends, welcome to my YouTube channel. और इस वीडियो में हम देखेंगे निफ्टी का एनालिसिस फॉर नेक्स्ट वीक। तो शुरू करते हैं वीकली चार्ट से। तो आप देख सकते हो कि इस वीक जो है तो निफ्टी लगभग 271 पॉइंट और लगभग 1.8 परसेंट ऊपर बंद हुआ है। लास्ट वीक के अच्छे खासे बाइंग के बाद हमने जो है तो फॉलोअप बाइंग देखा है इस वीक भी, और लगभग 280 पॉइंट की रैली देखी है 270 पॉइंट की रैली देखी है। आप देख सकते हैं कि दो वीक में जो है तो निफ्टी चौदह हज़ार सात सौ से लगभग पंद्रह हज़ार पाँच सौ तक गई है। तो लगभग हमने 800 पॉइंट की रैली देखी है दो वीक में, और ये जो है तो यह, ये रैली आगे भी कंटिन्यू हो सकती है, मगर यहाँ जो है तो रिस्क थोड़ा सा ज़्यादा रहेगा। वो क्यों रहेगा मैं आपको बताता हूँ, डेली चार्ट पे जो पिक्चर है उससे आपको समझ में आ जाएगा। मगर यहाँ जो है तो आप देख सकते हो कि अभी जो है तो स्टॉक ये सुपर ट्रेंड मूव होने लगा है, तो हो सकता है कि ये रैली जो है तो कंटिन्यू होगी। हो सकता है कि बीच में एक दो रेड कैंडल आ जाए, उसकी संभावना भी ज़्यादा है। मगर अभी तो लग रहा है कि जो निफ्टी है वो वीकली चार्ट पे मूविंग है, मोमेंटम में एंटर कर चुके हैं और ये मोमेंटम आगे भी चल सकता है। मगर यहाँ थोड़ा सा कॉशियस रहना पड़ेगा और सपोर्ट पे ही बाय करना है। यहाँ जो है तो सेलिंग का व्यू नहीं रहेगा, सेल, सेलिंग कर सकते हैं, मगर जो हाई रिस्क है, हाई रिस्क ट्रेडर है उनके लिए सलाह रहेगी, बाकी सभी के लिए बाय ऑन डिप्स व्यू रहेगा और सपोर्ट पे ही बाय करना है। अभी देखते हैं डेली चार्ट, मैं क्यों बता रहा हूँ आपको यहाँ, क्योंकि डेली चार्ट पे जो है तो मार्केट overbought है और ये overbought मार्केट कभी भी फूट सकता है और नीचे की जो लेवल है वो शार्पली आ सकते हैं। आप देख सकते हो कि नीचे जो सपोर्ट है पहला वो है पंद्रह हज़ार सौ का, उसके बाद में जो मेजर सपोर्ट है वो है लगभग चौदह हज़ार छः सौ पचास और उसके बाद में चौदह हज़ार पाँच सौ। तो अगर डीपर करेक्शन आता है तो चौदह हज़ार पाँच सौ तक जाएगा या फिर चौदह हज़ार छः सौ पचास तक, और छोटा करेक्शन आता है या फिर कंसोलिडेशन आता है तो हम फिर से जो है तो पंद्रह हज़ार सौ के लेवल की तरफ बढ़ सकते हैं और वहाँ से फिर से सपोर्ट लेकर, सब सुपर ट्रेंड का सपोर्ट लेकर मार्केट ऊपर जा सकता है। मगर अभी डेली चार्ट पे मुझे थोड़ा सा रिस्की लग रहा है और हो सकता है कि मार्केट नीचे आ सकता है। अभी इकतीस तारीख जो है तो लास्ट डे होगा इस मंथ का, तो नए जो पिवोट आएगा वो शायद इधर यहाँ कहीं तो भी रहेगा या फिर पंद्रह हज़ार सौ के अराउंड रह सकता है, तो उसको टच करने के लिए मार्केट नीचे आ सकता है और इंडिकेटर भी उसके हिसाब से कूल ऑफ होंगे। तो अगले हफ्ते के लिए मेरा व्यू जो है तो थोड़ा सा कॉशियस ही रहेगा और मुझे लगता है कि नीचे के लेवल आ सकते हैं निफ्टी में। तो यहाँ मेरा व्यू सेल ऑन राइज रहेगा, क्योंकि ऊपर जो पिछला हाई था उसे टच करने के बाद मार्केट गिर सकता है। पिछला निफ्टी फ्यूचर का हाई, ये फ्यूचर का चार्ट है और ये कंटिन्यूस चार्ट है, तो निफ्टी फ्यूचर का जो हाई था पिछला वो पंद्रह हज़ार दो सौ पाँच सौ चौबीस का था। आप यहाँ देख सकते हो, ये जो रेड कैंडल है, यहाँ देख सकते हो कि पंद्रह हज़ार इसका जो हाई है पंद्रह हज़ार पाँच सौ चौबीस पे था। तो उसको टच करके, करने के बाद मुझे लगता है कि मार्केट गिर सकता है। हो सकता है उसके थोड़ा सा ऊपर भी जाए, मगर वहाँ से ज़्यादा संभावना है कि मार्केट जो है तो नीचे आ सकता है सपोर्ट लेने के लिए डेली चार्ट पे। और डेली चार्ट पे जो सपोर्ट लग रहा है मुझे वो पंद्रह हज़ार सौ और पंद्रह हज़ार के अराउंड है। अभी देखते हैं कि अगले महीने का पिवट कहाँ आता है, उस हिसाब से देखेंगे। और वो पिवट टूट गया तो फिर से ये जो एवरेजेस है इसको टेस्ट करने के लिए निफ्टी जा सकता है नीचे। और मुझे उसकी ज़्यादा संभावना लगती है क्योंकि यहाँ जो है तो वीकली चार्ट पे भी है। मुझे एक बार लगता है कि निफ्टी जो है तो एक बार तो भी इस पिवट को टच करने के लिए आएगी। अभी वो कब आएगी वो पता नहीं मुझे, मगर यहाँ बिल्कुल आएगी वो टच करने के लिए, या फिर ये एवरेजेस को तो बिल्कुल टच करने के लिए आएगी एक बार नीचे। वो कभी होगा ये मुझे पता नहीं है। जब दिखेंगे उसके सिग्नल तो वो आपको जो वीकली या डेली फॉलोअप है उसमें आपको देखने को मिल जाएगा। मगर फ़िलहाल के लिए तो वीकली चार्ट पे मोमेंटम बढ़ता, बुलिश बनता हुआ दिख रहा है, मगर डेली चार्ट पे जो है तो overbought मार्केट है और ये कोलैप्स हो सकता है। हो सकता है ये रैली कंटिन्यू हो, मगर ये जो है तो फिर ये रनअवे रैली रहेगी और इसको पकड़ना आसान नहीं होगा और इसमें ट्रेड करना बहुत ही रिस्की रहेगा जो छोटे ट्रेडर, क्योंकि वो अगर फेल हो गई तो हम उस हिसाब से फॉल भी देखेंगे और उसमें जो है तो बहुत सारे ट्रेडर जो है तो वाइप आउट हो जाते हैं ऐसे फॉल में। तो यह जो छोटे ट्रेडर है उनके लिए सलाह रहेगी कि नीचे के लेवल का वेट कीजिए या फिर Intraday में जो लॉन्ग पोजीशन बनती है वही लीजिए, कैरी मत कीजिए, क्योंकि रनअवे रैली में जो है तो आपको Intraday में भी अच्छी रैलीज मिल जाएंगी। मगर आपको जो अगर Positional लेना है तो यहाँ मेरा Positional व्यू थोड़ा सा सेल का रहेगा और मैं सेल करूँगा हाई के अराउंड, जो पिछला हाई था तो 15,550 के अराउंड सेल करेंगे, वहाँ सौ डेढ़ सौ पॉइंट का स्टॉप लॉस रखेंगे और मुझे लगता है कि नीचे जो है तो वहाँ से अच्छा खासा 400-500 पॉइंट का टारगेट बनेगा अगले हफ्ते के लिए। तो मेरा सेलिंग का व्यू ये रहेगा अगले हफ्ते के लिए, सेल ऑन राइज। और ये सिर्फ रिस्की ट्रेडर के लिए कॉल रहेगा, छोटे ट्रेडर जो है तो दूर रह सकते हैं, या फिर बाय ऑन डिप्स ही व्यू रखिए क्योंकि मोमेंटम बुलिश है। मगर जो रिस्क लेने वाले हैं तो वो जो है तो ये मोमेंटम फेल होने की मुझे लगता है कि फेल होगा ये आगे जाके, और वो अराउंड द टॉप जो है 15,550 या पाँच सौ बीस तीस पे वह टॉप बना के फिर से निफ्टी जो है तो एक तो करेक्शन देगा फिर ये, या फिर अच्छा खासा प्रॉफिट बुकिंग देखेंगे। तो ये रहा मेरा अगले हफ्ते के लिए व्यू, सेल ऑन राइज।
आपको सेल करना है पंद्रह हज़ार पाँच सौ पचास के अराउंड। स्टॉप लॉस आपको सौ से डेढ़ सौ पॉइंट का रखना है और नीचे पंद्रह हज़ार सौ तो वहाँ से लगभग आपको चार सौ, साढ़े चार सौ पॉइंट का टारगेट मिलता है। ऑप्शन ट्रेडर जो है तो अगर निफ्टी पंद्रह हज़ार पाँच सौ पचास पे आता है तो आप एक तो पंद्रह हज़ार पाँच सौ पचास का पुट ले सकते हैं या फिर पंद्रह हज़ार छः सौ का पुट लेना है। उसके लिए स्टॉप लॉस रहेगा आपको पंद्रह हज़ार सात सौ का। ये स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस है। अगर पंद्रह हज़ार सात सौ पे निफ्टी जाता है फ्यूचर तो आपको उस पुट ऑप्शन में जो भी लॉस होगा वो लेकर निकल जाना पड़ेगा। और वहाँ से अगर निफ्टी नीचे आता है, पंद्रह हज़ार सौ तक भी आता है तो लगभग आपको मिलेंगे चार सौ, साढ़े चार सौ पॉइंट। तो डेल्टा पॉइंट फाइव पकड़ के चलिए तो आपको दो से ढाई सौ पॉइंट उस पुट ऑप्शन में कम से कम कमाई होगी। और ये जो है, ये मंथली ऑप्शन लेकर चलना है, ना कि वीकली, क्योंकि वीकली ऑप्शन हो सकता है कि ये टारगेट एक वीक में ना आके दो वीक लगे, तो इसलिए मंथली जो ऑप्शन है आपका जून एक्सपायरी का, वो लेकर चलना है। और फ्यूचर में हम सेल करेंगे पंद्रह हज़ार पाँच सौ के अराउंड विथ सौ या डेढ़ सौ पॉइंट के स्टॉप लॉस के साथ। तो आई होप सो कि ये भी आपके काम आए अगले वीक और आप अच्छा खासा मुनाफा कमाएं। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिए। ऐसे वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। And thank you for watching this video.
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.